तो अब हम एक नए टॉपिक को डिस्कशन करने जा रहे हैं जिसका नाम है contraction and decrease in demand curve. Sir contraction मतलब क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन मतलब सिकुड़ जाना, रिड्यूस हो जाना, कम होना, और डिक्रीज, डिक्रीज मतलब भी कम होना। अब इन दोनों मिलते जुलते शब्दों के बीच में हम डिफरेंस सीखते हैं। तो सबसे पहले कॉन्ट्रैक्शन इन डिमांड, जैसे आपका प्राइस इंक्रीज होगा तो आपका डिमांड क्या होगा? डिक्रीज होगा। तो इसे हम क्या बोलेंगे? Contraction in demand. यहां पे आपका डिक्रीज डिमांड क्यों हुआ? सर प्राइस के बढ़ने से। तो यहां पे रेस्पॉन्सिबल फैक्टर क्या है? प्राइस है। और सर डिक्रीज में क्या होता है? डिक्रीज में आपका प्राइस क्या होगा? कांस्टेंट होगा, बट आपका डिमांड क्या होगा? घट जाएगा। Sir price constant but demand decrease, yes sir, तो इसे हम क्या बोलेंगे? Decrease in demand. Sir price के कांस्टेंट होने से डिमांड क्यों डिक्रीज होगा? बहुत सारे कारण हो सकते हैं। एक कारण हो सकता है पॉपुलेशन। पॉपुलेशन अगर डिक्रीज हुआ तो आपका डिमांड भी डिक्रीज हो जाएगा। क्या हमने यहां प्राइस का किसी तरह का बात किया क्या? No sir, that means price constant है। आपने देखा कि प्राइस के कांस्टेंट होने से आपका डिमांड घट सकता है। और सर कोई पॉइंट बताइए। टेस्ट एंड प्रेफरेंस, जैसे किसी भी कमोडिटी का टेस्ट एंड प्रेफरेंस अनफेवरेबल हो जाएगा तो आप उस कमोडिटी का डिमांड क्या करेंगे? डिक्रीज करेंगे। आपका इनकम डिक्रीज हो जाएगा तो आप नॉर्मल गुड्स का डिमांड क्या करेंगे? डिक्रीज करेंगे। यहां पे इन तीनों पॉइंट में आपने देखा होगा कि सर प्राइस क्या है मेरा? कांस्टेंट, लेकिन उसके बाद भी डिमांड क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है। तो यही इन दोनों में मेन डिफरेंस है। तो आइए जरा डेफिनेशन से इसे कवर करते हैं। When quantity demand of the commodity falls with the rise in price of the commodity, जब क्वांटिटी डिमांड फॉल होगा, कारण क्या है? प्राइस के बढ़ने से, तो इसे हम क्या बोलेंगे? एक्सटेंशन बोलेंगे। आइए जरा demand schedule and demand curve से इसे देखते हैं। तो प्राइस मेरा 6 है और डिमांड कितना है? 50। प्राइस और डिमांड के बीच में कैसा रिलेशनशिप होता है? सर नेगेटिव रिलेशनशिप होता है। इसीलिए प्राइस के इंक्रीज होने से, डेट मीन 6 से 15 हो गया प्राइस, लेकिन आपका डिमांड जो पहले 50 था अब वो घट के कितना हो गया? 20 हो गया। तो इसको हम अब डिमांड कर्व में देखते हैं। तो ये देखिए मेरा प्राइस कितना था, वाई एक्सिस जो कि प्राइस शो कर रहा है 6, तो क्वांटिटी डिमांड हम कितना करते थे? 50 करते थे। वेरी गुड। और जैसे प्राइस बढ़ के 6 से कितना हो गया? 15। ये देखिए प्राइस बढ़ गया तो हम अपना डिमांड कर्व क्या कर रहे हैं? 50 से 20 कर रहे हैं। तो ये देखिए मेरा डिमांड क्या हो गया? कम हो गया। अब इन दोनों पॉइंट से एक डिमांड कर्व हम रेडी कर लेंगे। और ये देखिए जो पहले आप डिमांड 50 करते थे अब वो कॉन्ट्रैक्ट होकर रिड्यूस होकर कम हो गया, तो इसे हम कॉन्ट्रैक्शन बोलेंगे। एरो वाइज आप यहां पे देख ले, ये क्या है मेरा? कॉन्ट्रैक्शन है। Very good. अब जरा इंक्रीज को देख लेते हैं। When demand of the commodity fall, जब किसी भी कमोडिटी का डिमांड क्या होगा? फॉल होगा, कम होगा, but for the reason other than price. That means उसका रीजन क्या है फॉल होने का? सर प्राइस को छोड़ के कुछ भी।
ठीक है, तो ये देखिए Demand Schedule, प्राइस 10 और 10 दोनों जगह प्राइस क्या है, कांस्टेंट है, लेकिन आप डिमांड 50 से क्या कर लिए, 20 कर लिए, डिक्रीज कर लिए। तो इसे जरा डिमांड कर्व में देखते हैं। ये एक्स एक्सिस जो कि डिमांड बताता है, वाई एक्सिस जो कि प्राइस बताता है। तो प्राइस आपका क्या है, कांस्टेंट है, और आप डिमांड कितना करते हैं, 50, तो ये आपका डिमांड कर्व डीडी है। लेकिन जैसे आप अपना डिमांड कम कर दे रहे हैं, डेट मीन्स 50 से 20 कर रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं, तो आपका डिमांड कर्व क्या हो रहा है सर, लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जा रहा है, और ये इधर शिफ्ट हो जाएगा और एक नया डिमांड कर्व मिलेगा जिसका नाम है डी वन डी वन। और ये देखिए आपका डिमांड कितना है, 20। तो ये देख रहे हैं आपका डिमांड घट जा रहा है, और कारण क्या है, प्राइस को छोड़कर, प्राइस इज कांस्टेंट। दूसरा पॉइंट देखते हैं, contraction along the same demand curve. आप एक ही डिमांड कर्व जिसका नाम है डीडी, उसी में आप कॉन्ट्रैक्शन देख रहे हैं। ये देखिए कॉन्ट्रैक्शन जो हुआ वो एक ही डिमांड कर्व में हुआ। जैसे आप डिक्रीज इन डिमांड में देखेंगे, decrease in another demand curve, decrease in demand को देखने के लिए आपको दो डिमांड कर्व का सहारा लेना पड़ा। ये देखिए डीडी था, इस डीडी को देख के आप बता पा रहे थे क्या कि इंक्रीज हुआ या डिक्रीज? नो सर। जैसे आप एक another demand curve D one D one देखे तब आप बता रहे हैं कि सर यहां पे तो डिक्रीज इन डिमांड है, तो आप दो डिमांड का सहारा लिए, इसीलिए हमने यहां पे क्या बोला, अनदर डिमांड कर्व, और यहां पे क्या बोला, सेम डिमांड कर्व, एक ही डिमांड कर्व में। तीसरा पॉइंट है, here the responsible factor is price only. यहां पे रिस्पॉन्सिबल फैक्टर क्या था, प्राइस था। सर प्राइस के इंक्रीज होने से डिमांड डिक्रीज हो रहा था, और यहां पे रिस्पॉन्सिबल फैक्टर क्या है, अदर देन प्राइस, चाहे वो इनकम हो, पॉपुलेशन का घटना हो, इनकम का बढ़ना हो, all this things. Thank you very much students. अगर ये वीडियो आपको समझ में आया हो तो आप हमें जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं।